Hello everyone, good morning students, welcome again. This video is for 7th standard student and today I am going to explain new topic of chapter number 14. So student open your book and take out your pencil. As you know that कि हम जब भी साइंस पढ़ेंगे तो अपनी बुक और पेंसिल को साथ में रख कर पढ़ेंगे, जिससे मैम कहीं बोलती हैं कि ये इंपॉर्टेंट है, इसको अंडरलाइन करना है तो अंडरलाइन कर लीजिए, स्टार बनाना है तो स्टार बना लीजिए। So in the last class ma'am ने आपको चेक your progress का, का वर्क दिया था जो आपको अपनी कॉपी में या बुक में कर लेना था, क्योंकि ये वन वर्ड आंसर है तो आप अपनी बुक में भी कर लेंगे तो भी नो इशू, ठीक है। तो काफ़ी सारे बच्चों ने कमेंट बॉक्स में कमेंट किया है, तो इसके बारे में हम लास्ट में वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे किनके किनके बच्चों के कमेंट मुझे मिले हैं, वो सारी चीज़ें हम वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम पहले आज का टॉपिक डिस्कस करेंगे, वो है natural disaster. So natural disaster जो होती है वो नेचर के थ्रू क्रिएट की जाती है, जस्ट लाइक कि हाई स्पीड विंड्स, आंधी तूफान आना, बाढ़ आ जाना, ठीक है, या साइक्लोन, टॉर्नेडोज, बहुत तेज़ हवा चलने लगना, जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है लिविंग बींग्स को भी और नॉन लिविंग बींग थिंग्स तो ख़राब होती हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हम यहाँ पे इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, हमें उसे कैसे बच के रहना है और कैसे safety measures and all the things. Now rain and high speed winds bring with them problem and sometime disaster too. आप भी जानते हैं जब बहुत तेज़ बारिश होती है, आंधी तूफान आता है या तो पेड़ गिर जाता है, राइट, और, और बहुत सारे अदर लॉस भी होते हैं। This situation created by nature pose a great threat to the survival of people and animals. Thunderstorms, cyclone, tornadoes, etcetera are such situation in which nature itself become a threat to the existence of life. Now next, thunderstorm. पहले पेन सेलेक्ट कर लेते हैं। Thunderstorm are storms accompanied by heavy rain, lightning, thunder and sometimes even hail. तो आप सबको पता है कि जब बहुत तेज़ बिजली चमकती है, बारिश होती है, कुछ जगह पे बहुत ज़्यादा हैवी रेन हो जाती है, जिसके वजह से बहुत सारा लॉस होता है। Thunderstorm are very common in India, बहुत ज़्यादा कॉमन है। हमारे साइड भी अगर यूपी की बात करें तो यहाँ पे जो सिचुएशन होती है वो थोड़ी कम होती है, लेकिन अदर स्टेट्स में बहुत ज़्यादा हैवी रेन हो जाती है, जिसके कारण क्या होता है, बाढ़ आ जाती है या कुछ ना कुछ नुकसान होता है। Heat of the sun, moisture and sea breeze are the essential needs that leads to the formation of thunderstorm. तो ये सारे चीज़ें रिस्पॉन्सिबल होती है थंडरस्टॉर्म को कॉज करने में। और आप सबको पता है जब बहुत तेज़ बिजली लाइटनिंग होती है या ठंडा हवा बहुत तेज़ चलती है, पानी बरसता है, तो मौसम बहुत अजीब सा हो जाता है। और इवन जिनके घर में टीन के शेड होते हैं वो भी उड़ के कहीं और चले जाते हैं, तो बहुत सारे नुकसान ऑलरेडी होते हैं। जो एनिमल्स हैं उनका भी बहुत सारा लॉस होता है, ठीक है।
नौ यहाँ पे एक इमेज दी हुई है, आप सबको पता है थंडरस्टॉर्म में हमारा जो लाइटनिंग कैसी होती है, ऐसी ही दिखती है, राइट। और इवन कभी-कभी इससे लोग डर भी जाते हैं। The air near the land rise up on heating as it become light. तो आप सबको पता है कि जब हीट होती है गर्मियों के दिनों में एयर क्या होती है, राइज अप होती है, क्योंकि ऐसा होता है। और जिन बच्चों ने अभी तक फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड पार्ट वीडियो नहीं देखी है वो देख लेंगे, because वहाँ पे ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई है कि गर्म मौसम जब गर्म होता है तो सन बहुत ज़्यादा, सन रेज बहुत ज़्यादा हीटेड होते हैं समर सीजन में, तो हमारी जो एयर होती है क्या होती है, लाइट होती है और लिफ्टेड हो जाती है, ठीक है, लिफ्ट होती है। Now in, uh, winter season जो एयर होती है वो क्या होती है, कंप्रेस्ड फॉर्म में रहती है। तो ये सारी चीज़ें हम पहले की वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, जिन बच्चों ने अभी तक पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं वो देख लेंगे, ठीक है। The air is lifted vertically into the atmosphere due to which the pressure drops. If the air carries moisture, water vapor, it condenses on coming on in contact with cooler air, leading to the formation of clouds. तो यहाँ पे आपको पता चल गया क्लाउड्स कैसे बनते हैं। Now during condensation water vapour lose heat, making the air around the clouds warm. ठीक है, तो क्या होता है कंडेंसेशन के टाइम पे, water vapour loss heat, water vapours जो होते हैं उनकी हीट निकल जाती है और वो क्लाउड के आसपास रहती है, जिससे क्लाउड क्या होता है, थोड़ा सा वार्म हो जाता है। The air column with cloud rise further and the pressure decreases. Finally वहाँ पे प्रेशर डिक्रीज होगा तो फाइनली क्या होगा, rain drops from the clouds start falling. The air above cool and flows downwards. The hot air continues to move up and cool air moves down, leading to stormy winds along with heavy rain. तो आप सबको पता है समर सीजन में भी जब भी बारिश होती है जो हवा चलती है वो कैसी होती है, थोड़ी सी कूल सी होती है और हम अच्छा फील करते हैं, right. Lightning and thunder thereby causing a thunderstorm. Now effect of thunderstorm क्या क्या होता है इससे, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं इमेज में कितना सारा लॉस हो रहा है। पहले पेन सेलेक्ट कर लेते हैं। Thunderstorm causes severe damage to life and property. Some of its adverse effects are as follows. Point number first, just like कि आउट ऑफ इंडिया में मोस्टली जगह पे जो शेड होता है वो ऐसा बना होता है और ये बहुत ज़्यादा लॉस भी होता है वहाँ पे। Roof of huts, hoardings and shed get blown away. ठीक है, जब बहुत तेज़ हवा होती है तो क्या होता है, गेट ब्लोन अवे, दूर उड़ के चला जाता है, जिसके कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ऑफकोर्स अगर आपके घर में भी शेड होगा और हर आंधी तूफान वो दूर चला जाएगा तो this is a really a problem. Now point number two, Lightning strikes and damage building causes fire and kill people. जब बहुत तेज़ बिजली चमकती है, आप लोगों ने सुना होगा न्यूज़पेपर में अक्सर कि यहाँ पे बिजली गिर गई है या लाइटनिंग जो होती है स्ट्राइक कर जाती है, तो उससे क्या होता है, काफ़ी सारे डैमेजेस होते हैं, इवन लोग उससे डेथ भी होती है, ठीक है। Point number third, many people are killed और इंजर्ड, ठीक है। बहुत सारे लोग क्या होते हैं, मर भी जाते हैं और चोटें भी लग जाती हैं उन्हें। Point number four, all times flash flood are cause due to heavy rain. Heavy rain के कारण फ्लड हो जाता है, ठीक है, बाढ़ आ जाती है। और जो लोग गंगा जी के किनारे या समुद्र के किनारे रहते हैं, जस्ट लाइक मछली पालन करने वाले, उन लोगों को रहने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। Trees and electric poles get uprooted. Trees जो हैं, इलेक्ट्रिक पोल्स क्या हैं, जब बहुत ज़्यादा आंधी तूफान आता है तो इलेक्ट्रिक पोल गिर जाते हैं और उससे क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी बहुत दिनों तक नहीं आती है। ट्रीज़ क्या होते हैं, बहुत सारे गिर जाते हैं, तो ये क्या है, लॉस है। Telephone and electric line gets snap. तो जब बहुत ज़्यादा मौसम ख़राब होता है तो हमारा नेटवर्क क्या होता है, वो भी बेकार सा हो जाता है और हम ईज़िली एक दूसरे से कांटेक्ट नहीं कर पाते हैं। सो, ये सारे इफ़ेक्ट हैं जो थंडरस्टॉर्म से होते हैं। Now safety measure to be followed during a thunderstorm. हमें क्या सेफ्टी मेजर्स लेनी चाहिए, पहले पेन सेलेक्ट कर लेते हैं। Point number first, take shelter under shrubs और कलेक्शन ऑफ ट्रीज और इन अ कार और अ बस, ठीक है। अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आप कहाँ पे शेल्टर ले सकते हैं, कार और बस में आप रह सकते हैं, because जो कार और बस की सीट्स होती है वो किससे बनी होती है, फोम से बनी होती है, और वहाँ पे लाइटनिंग का इफेक्ट नहीं होता है या बहुत कम होता है, नहीं होता है, वो सेफ जगह एक तरीके से। Point number two, never lie down on a ground, ठीक है। ग्राउंड में आपको कभी लेटना नहीं चाहिए या बैठना नहीं चाहिए जब बहुत ज़्यादा लाइटनिंग हो रही हो, वो हार्मफुल है। Point number third, do not sit near an open window. Open window के आसपास भी नहीं बैठना चाहिए लाइटनिंग के टाइम पे। ये सारे प्रिकॉशंस हमें लेने चाहिए। वैसे उत्तर प्रदेश में तो इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, लेकिन अगर आप साउथ इंडिया साइड जाएंगे या मुंबई महाराष्ट्र, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल होता है, हर साल होता है, तो वहाँ पे ये सारे प्रिकॉशंस लेने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स है, तो अगर टेंथ फ्लोर में या फिफ्टीन फ्लोर में रहने वाला लोग अगर ये प्रिकॉशन नहीं लेंगे तो उनको बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है। विंडो के पास नहीं बैठना चाहिए, ठीक है। Avoid contact with water. If one is in the swimming pool during a thunderstorm, one should come out at once and go inside a building, ठीक है। अगर स्विमिंग पूल में आप हो और बाहर थंडरस्टॉर्म में मौसम ख़राब हो रहा है तो आपको पूल से बाहर निकल जाना चाहिए, जिससे लाइटनिंग हो तो आपके ऊपर कोई इफेक्ट ना हो, क्योंकि पानी क्या होता है, अट्रैक्टिव होता है और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है।
Water is a good conductor of electricity और आपको करंट लग सकता है, इवन डेथ भी हो सकती है। तो अगर आप लोग पुल पे हो तो बाहर आ जाओ। Now point number fifth, do not take shelter under storage sheds having metal roof, open garage, under a umbrella with a metallic end. ठीक है, तो हमें ऐसी जगह पे शेल्टर नहीं लेना चाहिए जहाँ पे क्या हो, मेटल रूफ हो। ठीक है, जहाँ पे मेटल की रूफ हो, क्योंकि वो लाइटनिंग को अट्रैक्ट करेगा, राइट। ओपन गैराज, अगर बाय मिस्टेक भी वहाँ पे लाइटनिंग टच कर जाती है, बिजली या गिर जाती है, तो उससे क्या होगा, नीचे जो लोग हैं वो उनकी डेथ भी हो सकती है और बहुत ज़्यादा हार्मफुल तो है ही। ओपन गैराज जो जिनके शेड नहीं है, ओपन गैराज होते होते हैं, वहाँ पे भी शेल्टर नहीं लेना चाहिए। Under an umbrella with metallic end, अब आप लोग जानते हैं कि अम्ब्रेला ऐसा होता है, ठीक है, इसका ये जो नीचे वाला हिस्सा होता है ये अगर मेटल का है तो आपको इसको भी हटा देना चाहिए, because अगर ये मेटल का है तो यहाँ पे metal is a good conductor of electricity, सबको पता है। तो अगर इलेक्ट्रिक लाइटनिंग होती है, मे बी यहाँ पे कार्टून में बहुत सारे टाइम पे दिखाया भी जाता है ये, है ना, तो आप सबको पता है कि अगर मेटेलिक एंड है तो वहाँ पे बिजली गिरेगी तो आपको नुकसान हो सकता है। Under an isolated tree, under high rise building, ठीक है, ऐसे करके आपको इतनी जगह पे शेल्टर नहीं लेना है। ये सारे हमारे हो गए प्रिकॉशंस। आप जब भी कभी हाई दूसरी सिटीज़ में जाएंगे तो ये सारे आपको सेफ्टी मेजर्स फॉलो करने हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है किसकी, बारिश की, बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है, बहुत ज़्यादा लाइटनिंग होती है, तो ये सारे प्रिकॉशन आपको लेने होंगे। Now next topic is cyclone. Cyclone are huge revolving storms caused by winds blowing around a central area of low atmospheric pressure. ठीक है, जहाँ पे लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है इन the centre, वहाँ पे क्या बोलते हैं, मोस्टली साइक्लोन्स। तो एक बार और यहाँ पे अंडरलाइन कर लीजिए, cyclones are huge revolving storms. तो आप लोग ने अगर साइक्लोन का वीडियो मोस्टली देखा ही होगा न्यूज़ में, बहुत ज़्यादा ऐसे रिवॉल्व करके हवा उठती है और वो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है आउट ऑफ इंडिया में, तो ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है लोगों के लिए। ठीक है, caused by wind blowing around a central area of low atmospheric pressure. It develops over tropical seas. ठीक है, पानी में भी होता है ये। Over the warm moist water of the ocean near the equator. Equator के साइड पे होता है। As the air above the water heats up, it rises and cooler air from the surrounding take its place. This causes small thunderstorm that merge together and form a cyclone. So यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ये वाटर में साइक्लोन आया हुआ है। ठीक है, ये धीरे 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 ये बड़ा होता जाता है और बहुत सारे लॉस भी करता है और बहुत।
सो लो प्रेशर सेंटर में होता है इसलिए ऐसा होता है। Cyclones मोस्टली लो प्रेशर के कारण बनते हैं। Now the most distinguished feature of the cyclone is high speed wind. इसकी जो, जो सबसे ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट है वो क्या है, इसकी जो विंड होती है वो सर्कल वे में राउंड अप होके तो आती है, पर बहुत ही ज़्यादा हाई स्पीड होती है। मतलब कि अगर उसके पास कोई वेटेज, बहुत ही वेट वाला हैवी सामान भी होगा ना, इवन कार, कार तक वो अपने साथ लेके रोटेट कर लेता है, ठीक है। The swells around a low pressure centre. These wind swells due to the rotation of the earth. As the cyclone forms, the center attains a low pressure. ठीक है, it becomes a calm region and it's called eye of the storms or the storm center. Various factors that contribute to the development of the cyclone are the speed of the wind, direction of the wind, temperature and humidity. ये सारे वेरियस फैक्टर हैं, अंडरलाइन कर लीजिए इसे। कौन-कौन से फैक्टर हैं जिसके कारण साइक्लोन होता है? Various factor that contribute to develop a cyclone, speed of the wind, direction of the wind and temperature and humidity. ये चार फैक्टर हैं जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कहीं ना कहीं साइक्लोन को डेवलप करने में। Now naming cyclone. Meteorologist name cyclone such as Hugo, Katrina, Alia etcetera so that they can study about them. They can refer to these cyclones easily if they have to study the pattern of the forthcoming cyclones. So ये सारे ऐसे साइक्लोन्स हैं जो जब आए थे तो बहुत ही ज़्यादा लॉस हुआ था लिविंग बींग्स को भी, और बहुत ही ज़्यादा घर, घर की छतें, नॉर्मल लोग जो समुद्र के किनारे रहते हैं, ठीक है, तो उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी जब इस, इस तरह के साइक्लोन आए थे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस थे। Now effect of cyclone. Now क्या क्या इफेक्ट होता है साइक्लोन से? Point number first, hundred of people get killed और इंजर्ड। बहुत सारे लोग इससे क्या होते हैं, मर जाते हैं और बहुत इंजर्ड भी हो जाते हैं। Cyclones gather a lot of moisture while traveling over the seas, so they bring heavy rain on hitting the coast. ठीक है, तो इसके कारण जब वो हिट करते हैं कोस्ट एरियाज में तो क्या होती है, बहुत ही ज़्यादा हैवी रेन हो जाती है। Many towns and cities get submerged. ठीक है, बहुत सारे town and cities get submerged, trees, electric poles and get uprooted. Now आप लोग ने अगर देखा होगा और अगर नहीं देखा है तो आप लोग यूट्यूब में जाइए, साइक्लोन की वीडियो अगर सर्च करेंगे तो आप लोग को देखने को मिलेगा कि ये कितना ज़्यादा नुकसान कर देता है नॉर्मल लाइफ में।
Now huge loss of property and loss of soil fertility as cause. तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे साइक्लोन आया हुआ था, उसके बाद की ये इमेज ली हुई है, डैमेज कॉज बाय साइक्लोन। यहाँ पे देख सकते हैं ये समुद्र के किनारे की पिक्चर्स है, आपके बुक में दी हुई है। तो यहाँ पे कितना ज़्यादा प्रॉपर्टी का लॉस हुआ है, मतलब इन सारे बोट्स को अब यूज़ नहीं किया जा सकता, ठीक है। Fisherman caught in the sea lose their lives. अगर फिशरमैन मछली पकड़ने गए हुए हैं तो वो क्या होता है, उनकी लाइफ डेंजर डेंजर में हो जाती है, क्योंकि साइक्लोन अचानक से उठते हैं और वहाँ पे क्या होता है, वो फंस भी जाते हैं। और डिस्कवरी चैनल पे मोस्टली ये सारी चीज़ें शो की जाती हैं, अक्सर दिखाई जाती हैं कि फिशरमैन के साथ क्या-क्या प्रॉब्लम्स आई। तो ऑफकोर्स बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है जो फेस करनी होती है फिशरमैन्स को भी। Now safety measure to be followed during a cyclone. अगर आप किसी ऐसी सिटी में जाते हैं जहाँ पे कभी इन फ्यूचर साइक्लोन आ जाता है तो आपको ये सारी चीज़ें इसलिए पढ़ाई जा रही है जिससे पता हो कि आपको कैसे सेफ्टी मेजर्स लेने हैं। नाउ पहले पेन सेलेक्ट कर लेते हैं। Shift all the essential belongings to the safe place as soon as possible. ठीक है, हमें एसेंशियल चीज़ें क्या करनी चाहिए, शिफ्ट कर लेनी चाहिए जल्दी से जल्दी। Second, store clean drinking water, food, first aid kit and clothes. ये सारी चीज़ें स्टोर कर लेनी चाहिए क्योंकि आपको भी नहीं पता है कि जिस एरिया में साइक्लोन आ रहा है वो कितना ज़्यादा हैवी होने वाला है, कि गवर्नमेंट आपके तक कितने देर में पहुंचेगी आपको भी नहीं पता है। तो आपको क्या करना है, ये सारी चीज़ें कर लेनी है जिससे अगर महीनों लग जाए गवर्नमेंट को आपसे कांटेक्ट करने में या बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाए तो एटलीस्ट आपके पास अच्छा पानी होना चाहिए पीने के लिए, खाने के लिए खाना होना चाहिए, आपके पास फर्स्ट एड किट होने चाहिए और कपड़े भी होने चाहिए। Now next point, take a one warnings issued seriously. ठीक है, जो वार्निंग साइंस होते हैं लाइक कि इस एरिया में साइक्लोन आने जा रहा है, अगर आप कभी इन फ्यूचर जाते हैं वहाँ पे तो आपको वहाँ से चले आना चाहिए वापस, और अगर वापस नहीं आ पा रहे हैं तो आपको इस सारे प्रिकॉशंस फॉलो करने चाहिए। और जब वार्निंग्स दी जाती हैं तो उसको सीरियसली लेना चाहिए। हमेशा हमारे वेदर कास्ट वेदर रिपोर्ट्स जो होती हैं वो हमेशा बता देती हैं कि आगे के नेक्स्ट डेज ऐसे ऐसे ऐसा वेदर होने वाला है, तो हमें उससे पहले प्रिकॉशन ले लेना चाहिए। Point number four, do not drink unclean water as it is contaminated. People may suffer from water borne disease like typhoid, cholera and dysentery. तो हमें कभी भी कभी भी और नॉर्मली अगर ऐसी चीज़ें होती भी हैं तो हमें गंदा पानी नहीं पीना चाहिए, हम बीमार हो सकते हैं और अगर हम बीमार हो जाएंगे तो ऐसी प्रॉब्लम्स में और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। Now keep all the emergency phone numbers such as fire brigades, medical help etcetera ready. सारे सारे इमरजेंसी नंबर्स आपको अभी भी अपने फ़ोन में सेव करके रखना चाहिए। अगर कोई भी ऐसी सिचुएशन हो जाती है जहाँ पे इनकी ज़रूरत हो तो हम इन्हें तुरंत कांटेक्ट कर सके। तो ये आप सबको अभी भी करना है, आपको इन सबके नंबर्स अपने फ़ोन में अभी भी सेव करके रखने हैं, ठीक है। Do not touch electric appliance and switches as they may conduct electricity. अगर बहुत ज़्यादा लाइटनिंग हो रही है, बारिश हो रही है, तो हमें बहुत ज़्यादा स्विच को या इलेक्ट्रिक प्लग को नहीं टच करना चाहिए, उसमें क्या हो सकता है, करंट हो सकता है और हमें करंट लग सकता है। सो स्टूडेंट्स, आज की क्लास यहीं पे एंड होती है। इसके आगे का टॉपिक हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे, टोर्नेडो, और जितने भी चेक your progress के क्वेश्चन हैं और उसके आंसर्स हैं वो नेक्स्ट क्लास में आपकी मैम आपसे डिस्कस करेंगे। और जिन बच्चों ने कमेंट किया हुआ है कमेंट बॉक्स में बाय नेम, उनके साथ डिस्कशन होगा कि ये करेक्ट है या नहीं करेक्ट है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में करेंगे। ठीक है, अभी आपकी क्लास यहीं पे ओवर हो रही है। यहाँ तक का टॉपिक आप अच्छे से देख लीजिए। जितने भी प्रिकॉशन, सेफ्टी मेजर्स हैं वो सारे आपको लेने हैं। कभी भी आप ऐसे सिटीज़ में जाते हैं जहाँ पे ज़्यादा साइक्लोन आता है या ऐसा Thunderstorms वाला सीन ज़्यादा रहता है, तो वहाँ पे आपको सेफ्टी मेजर्स फॉलो करने चाहिए। इसीलिए आपके चैप्टर्स में ये सारी चीज़ें आपकी क्लास में आपको पढ़ाई जाती हैं कि इन फ्यूचर अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम्स हो तो आपको पता हो कि आपको क्या करना है। ठीक है, और emergency phone numbers, fire brigade के, मेडिकल हेल्पलाइन, ये सारी चीज़ें आपको अभी से अपने फ़ोन में सेव कर लेनी चाहिए। मे बी कभी आपको बाय मिस्टेक लाइफ में ज़रूरत हो गई, आपके पड़ोसियों की भी ज़रूरत हो गई, तो हमें फटाफट क्या करना है, इनको कॉल करके हेल्प के लिए बुला लेना है, एड्रेस दे करके। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमें अभी से फॉलो करनी चाहिए। सो आज की क्लास यहीं पे एंड होती है। Thank you.